नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी mohanjee Nakshatravani चैनल से माँ तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। अभी तक मैंने आपको ए, बी और सी तीन लेटर के बारे में बताया था। आज का विषय मेरा है लेटर डी। अगर आपके लेटर डी हैं तो इसका क्या प्रभाव होगा और 2022 में इसके क्या प्रभाव होने जा रहे हैं। अभी तक मैंने आपको अक्षर letter A, letter B, letter C के बारे में बताया था। अभी तक हमने आपको बताया था नाम के पहले अक्षर ए, बी, सी। आज मैं आपको नाम के पहले अक्षर डी यानी द, नाम का अगर पहला अक्षर आपका डी से शुरू होता है या द से शुरू होता है तो उसके विषय में मैं आपसे आज बात करूंगा। नाम का पहला अक्षर डी चार अंक को रिप्रेजेंट करता है, नंबर फोर। और अंक शास्त्र के अनुसार चार अंक राहु को रिप्रेजेंट करते हैं। इस कारण नाम के पहले अक्षर डी वाले अद्भुत कार्य क्षमता करने की शक्ति रखते हैं। नाम का पहला अक्षर डी, जिसके कारण राहु काफी उन पर हावी रहते हैं और राहु से काफी वो जुड़े हुए होते हैं। वैसे तो हर व्यक्ति राहु से काफी जुड़ा हुआ होता है, क्योंकि राहु छाया ग्रह है और जब जब आपकी छाया बनेगी राहु आपके साथ ही चलेंगे। लेकिन जिनके, जिन पर राहु का बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है, वैसे व्यक्ति के साथ दो फॉर्मूला लागू होते हैं। राहु से जुड़े हुए व्यक्ति, जो बहुत ज़्यादा राहु से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, अगर उनकी सोच निगेटिव हो गई तो राहु उनको निगेटिव ही फल देगा। अगर उनकी सोच पॉजिटिव हो गई तो राहु पॉजिटिव ही फल देगा। यानी कि चंद्रमा काफी उनसे जुड़ा हुआ रहता है। चंद्रमा ही मन का कारक है और जब चंद्रमा जुटा हुआ रहेगा और लोग निगेटिव सोचेंगे तो निगेटिव ही फल मिलेगा। लोग पॉजिटिव सोचेंगे तो काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे और अच्छे अच्छे काम करेंगे तो पॉजिटिव फल मिलेगा।
तो जिन जातक का नाम का पहला अक्षर डी से शुरू होगा, वो बड़ा ही कुशल प्रशासक, मेधावी छात्र, काफी विद्वान, अच्छे मार्गदर्शक, ऐसे व्यक्ति जिस आदमी को टीच करेंगे, चाहे रास्ता दिखाएंगे, जिस आदमी का कंसल्टेंसी करेंगे, वो आदमी काफी तरक्की करेगा, यानी कि वो काफी अच्छा मार्गदर्शक होगा। इनकी वाणी में बहुत ज्यादा आकर्षण होगी और वाणी के बल पर ये अपने हर कार्य को निकालना जानते हैं। डी अक्षर वाले व्यक्ति वाणी के बल पर अपने हर कार्य का निष्पादन आसानी से कर देते हैं, क्योंकि इनमें बोलने, समझने और दूर तक देखने की क्षमता रहती है। ऐसे जातक काफी सोच समझकर भी बोलते हैं। सामने वाले को परखना इन्हें बहुत अच्छी तरह से आता है और काफी सोच समझ के ये अपनी वाणी को निकालते हैं। ये अपने लक्ष्य के प्रति पूर्ण रूप से कटिबद्ध रहते हैं कि हमें ये लक्ष्य पाना है और पाकर ही रहते हैं। इन्हें अपने मान सम्मान की भी बेहद फिक्र रहती है, कहीं इनका मान सम्मान घट नहीं जाए, तो इनको मान सम्मान की बेहद फिक्र रहती है, जिसके कारण अगर इनकी सोच पॉजिटिव है तो गलत काम से पूरे रूप से दूर रहते हैं। अगर इनकी सोच निगेटिव है, चंद्रमा की स्थिति इन पर अच्छी नहीं है, तो इनके सोच निगेटिव हो जाएंगे और मान सम्मान की कोई फिक्र नहीं रहेगी। लेकिन फिर भी समाज में इनका मान सम्मान और दबंगई काफी उच्च श्रेणी में रहता है। ऐसे व्यक्ति प्राय जल्दी किसी की बात को नहीं मानते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी की चमचागिरी जल्दी नहीं करेंगे। ऐसे व्यक्ति अंधविश्वासी तो बिल्कुल ही नहीं होंगे। ऐसे जातक कूटनीति एवं राजनीति में बड़े ही पंडित होते हैं, बड़े ही ज्ञानी होते हैं कूटनीति और राजनीति में। डी नाम से शुरू होने वाले व्यक्ति काफी जिद्दी स्वभाव के भी हो जाते हैं।
कहा जाता है कि ऐसे व्यक्ति बात करने में जादूगर होते हैं। जब बात करेंगे तो आपको सम्मोहित कर लेंगे। बात करने में पूर्ण रूप से ये जादूगर होते हैं। मतलब जादू दिखलाना नहीं, ये लोगों को अच्छी अच्छी बातें करेंगे और सामने वाले को बिल्कुल मोहित कर लेंगे अपनी बात से। लड़कियों में खास करके अपोजिट सेक्स में ऐसे व्यक्ति काफ़ी लोकप्रिय होते हैं, काफ़ी लड़कियां इनके आगे पीछे घूमती रहती हैं, क्योंकि ये बात तो इतनी शानदार करेंगे कि आपको समझ में नहीं आएगा कि सच क्या है और झूठ क्या है। ऐसे व्यक्तियों का प्रायः देखा गया है कि दाम्पत्य जीवन कष्टमय रहता है, क्योंकि ये अहम के शिकार हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति प्रायः लव मैरिज करने की कोशिश करते हैं और कर भी लेते हैं। लव मैरिज तो ये कर लेते हैं, लेकिन बहुत जल्द ये अपने दाम्पत्य जीवन से नाखुश हो जाते हैं, क्योंकि इनमें अहम की भावनाएं बहुत ज़्यादा रहती है और अहम के कारण, घमंड के कारण, इनका स्वाभिमान अभिमान में बदल जाने के कारण इनको जल्दी किसी से पटेगा नहीं और दाम्पत्य जीवन इनका बड़ा ही कष्टमय हो जाता है। लेकिन जिन व्यक्तियों के चंद्रमा मजबूत हैं, जिन व्यक्तियों के सोच पॉजिटिव है, उनके साथ ऐसा नहीं होता है। वो बड़ा ही संतुलन बना के चलते हैं ऐसे व्यक्ति। ऐसे व्यक्ति में खर्च की बहुत ज्यादा अधिकता रहती है, लापरवाही से ऐसे व्यक्ति खर्च करते हैं, जिसके कारण इन पर कर्ज का भी बोझ चढ़ जाता है। फिजूल खर्ची के कारण, आर्थिक संकट में आ जाने के कारण ये बड़ा जल्दी ही फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। ऐसे व्यक्तियों में कुछ बुरी लतें भी लग जाती हैं, विशेष करके नशीले पदार्थ को लेने का, शराब, गांजा, भांग लेने का इनमें प्रवृत्ति हो जाती है और ऐसे व्यक्ति धीरे धीरे मानसिक, आर्थिक, शारीरिक रोग के शिकार होने लगते हैं। मैं आपको यहां समझा दूं कि जिन व्यक्तियों का चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है और जो व्यक्ति निगेटिव ही सोचते रहते हैं, तो इन्हें शराब की लत, जुए की लत, नशीले पदार्थ की लत काफी लग जाती है। ऐसे व्यक्ति शेयर, सट्टा, लॉटरी में भी काफी इंटरेस्ट लेते हैं और प्रायः फायदा ही कर जाते हैं। फायदा ही इनको होता है, क्योंकि राहु इन सब चीजों का कारक भी तो है। अगर ये सब आदतें आपको लग गई हैं तो मैं वीडियो के अंत में दो मंत्र बताऊंगा जो शर्तियां आपको अच्छे राह पर ले जाएगा। अब 2022 में डी अक्षर, जिनका नाम का पहला अक्षर डी है, उनके बारे में बता रहा हूं कि 2022 में उनका कैसा समय रहने की संभावनाएं हैं। खास करके व्यवसाय कैरियर के लिए ये साल काफी अच्छा रहेगा आपका। मार्च 2022 तक कैरियर में अत्यधिक उत्थान संभव नहीं है। मार्च 2022 में ज्यादातर लोगों की कैरियर में उत्थान संभव नहीं है। मार्च के बाद नौकरी पेशा लोगों की कैरियर में अत्यधिक उत्थान होने की संभावनाएं हैं आफ्टर मार्च। आपको कैरियर में अपने सहयोगियों से पूर्ण सहयोग मिलने की संभावनाएं प्रबल हैं। अगस्त सितंबर में उच्च अधिकारियों से आपको काफी अनबन हो सकता है, तो आप अपने उच्च अधिकारियों से मिलकर काम करने की आदत डालें, क्योंकि आप बड़े मूडी हैं। ज्यादातर डी अक्षर वाले काफी मूडी रहते हैं, तो अपने उच्चाधिकारियों से मिलकर काम करें। अगस्त सितंबर में कुछ उच्चाधिकारियों से झंझट के कारण आपको अपने कार्य क्षेत्र में तकलीफ हो सकती है। दिसंबर में आप इतने पराक्रमी अपने आप को महसूस करने लगेंगे कि आपको पुनः अपने कार्य क्षेत्र में परेशानी होगी। तो ज़्यादातर डी अक्षर वाले का 2022 व्यवसाय में इस बात पर निर्भर करता है कि अपने को कितना संभाल के रखते हैं और कितना समय के अनुसार, अपने उच्चाधिकारियों के अनुसार तथा अपने पार्टनर के अनुसार मिलकर चलते हैं। अगर आप मिल के चलेंगे तो समय काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अब इनका वैवाहिक जीवन अच्छा रहने की संभावना है 2022 में। जिन व्यक्तियों को संतान नहीं है उन्हें संतान की प्राप्ति 2022 में संभव है। स्वास्थ्य पर आपको पूरा ध्यान देने की जरूरत होगी। खास करके जीवन साथी के स्वास्थ्य से आपको काफी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो जीवन साथी के स्वास्थ्य पर आपको विशेष ध्यान देनी है, क्या कि जीवन साथी के स्वास्थ्य से आपको काफी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। 2022 में यात्राएं आपकी काफी होंगी। पान, सिगरेट, तंबाकू आपके लिए 2022 में, यानी कि किसी भी नशीली पदार्थ का प्रयोग करना 2022 में काफी कष्टदायक सिद्ध हो जाएगा। तो 2022 में अपने आप को नशीले पदार्थ से पूर्ण दूर रखें। अब स्टूडेंट के लिए 2022 मई तक काफी अच्छे रिजल्ट्स लेके आ रहे हैं। स्टूडेंट के लिए 2022 काफी अच्छा समय होगा, काफी अच्छे रिजल्ट्स लेके आ रहे हैं। लेकिन आपको मेहनत करनी होगी, अच्छे रिजल्ट्स के लिए सबों को मेहनत करनी होगी। आप मेहनत करें, 2022 में जितने स्टूडेंट छात्र छात्राएं हैं उनको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अक्टूबर से दिसंबर तक जो स्टूडेंट है उन्हें उच्च शिक्षा का योग है और आपका एडमिशन काफ़ी अच्छे इंस्टीट्यूशन में होने की संभावनाएं हैं। तो ज़्यादातर व्यक्ति जो दो, जिनका नाम डी अक्षर से शुरू हुआ है, d_letter से शुरू हुआ है, उनके के लिए 2022 अगर वो अपने स्वाभिमान से बदलकर अभिमान में चले जाते हैं, अपने उच्चाधिकारियों से जबरदस्ती झंझट लड़ाई करते हैं, वैवाहिक जीवन में स्वयं कलह पैदा करते हैं, मेहनत नहीं करते हैं, तो 2022 आपके लिए अच्छा हो ही नहीं सकता है। लेकिन जो मेहनत करेंगे, जो संतुलन बना के चलेंगे, जिनका स्वाभिमान तो बरकरार रहे लेकिन अभिमान की दृष्टि उन पर न पड़े, तो 2022 d_letter वाले जिनका अक्षर d_letter से शुरू हुआ है, जिनका नाम d_letter से शुरू हुआ है, चाहे 10 से शुरू हुआ है, उनके के लिए 2022 एक कीमती तोहफा होगा। तो आज का विषय इतना ही। आप मेरे Nakshatravani को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।